नमस्कार दोस्तों स्वागत है इगान फार्म मशीन में आपका दोस्तों ये जो मशीन आप देख रहे हैं इसका इस्तमाल जो है हम निन्दाई कोड़ाई में कर सकते हैं दोस्तों कई बार होता है दोस्तों हम जब खेती बाड़ी करते हैं सबजी बगान वगर लगाते हैं या सबजियों की खेती करते हैं तो दोस्तों हमें बहुत ही जरुत पड़ती है खरपतवार उखाणने वाले मशीन की और इसमें बहुत ज्यादा लेबर का भी खर्च होता है दोस्तों तो इस लेबर की जो खर्च है और समय की बच्चत करने के लिए हमें मशीनों की जरुत पड़ती है तो इस तरीके के मशीन का हम इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों इसका इस्तमाल जो है हम खरपतवार को खाणने के साथ साथ नए टीलो की निर्मान में भी कर सकते हैं दोस्तों जब फसल लग जाती है और हमें जो है मिट्टी चढ़ाने की जरुत पड़ती है जैसे मिट्टी को कई बार हमें रोटेट भी करना पड़ता है जिसको मिट्टी बदलना या मिट्टी को चढ़ाना भी कहते हैं तो इस तरीक के जो कामों के लिए दोस्तों ये मशीन बहुत ही बहुत ही बहतर है और इस मशीन के बारे में आपको और डेटल बता दूं कि ये मशीन जो है ये 52 की मशीन है दोस्तों इसका कारिया आप देखी सकते हैं कि इतने पावर हुल तरीके से काम करती है और ये 52 की जो मशीन है दोस् दोस्तों यह जो मशीन है वह बहुत ही अच्छे तरीके से काम करती है और इसकी जो टैंक की कैपसिटी है जिसमें हम इंधन अटते हैं वो लगबाग एक लीटर है एक लिटर की इंधन लेकर के हम इस पर काम कर सकते हैं दोस्तों लेकिन इसमें आपको 40 ml आपको ओयल की जरुद पड़ेगी पेट्रोल के साथ ओयल भी डालना पड़ता है क्योंकि ये ट्वी स्टोक की इंजन है इसलिए इसमें ओयल की जरुद पड़ती है तो ये मशीन से आप दोस्तों बहुत ही जल्दी काम ले सकते हैं और बहुत बड़े बड़े जो बागान है उस पर भी एक आदमी जो है आसानी से ये काम इस काम को कर सकता है तो इस मशीन को जो है आप अगर खरीदना चाहते हैं दोस्तों तो ये जो मशीन है वो आपको ऑनलाइन एविलेबल है अमेजन पर आप इसे खरीच सकते हैं इसका लिंक मैंने दे दिया हुए नीचे में तो ये था दोस्तों आज के लिए आपके लिए जानकारी दोस्तों और ऐसी जानकारियों के लिए हमारे इस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें ताकि हम ऐसी जानकारी आप तक पहुंचा सकें सबसे पहले